हाई गाईज नमस्ते जै हिंज जै मातादी और जै भारत उम्मिद करती हूँ आप सब लोग ठीक हो अच्छी सेहत में हो अच्छी अररजी में हो और आज हम बात करने वाले हैं फिर से कलकी पुरान दीकोड करने की और बहुत सारे लोगों को क्वेश्चन हो रहा है कि कलकी प पर्पार करने का जो भी लोग यह सूछते हैं कि अगर कोई माता है तो वो लिटरल है अगर उनका मीनिंग ए तो वो लिटरल है तो वह बहुत्कुल नहीं है ।ो अब वक्त है हम इस बक्तम से इस बॉक्स में से जो हम अपने लिए क्रेट किया है और हम आगे वाले धindreशन क करेfinitely कर रहे हैं उस कि बोक्स बाहर निकले're, तो बोक्स बावर निकलिए और आज हम Бात करेगे, कल हमने बात कि थी जहां पे हमने बात कि थी कल के वेकनिंग के अनरजी में आ रहे हैं और ट्रांस्फॉर्म हो रहे हैं इस टाइम में जिनको ट्वाइस बोला गया है तो कल हमने बात की थी यजुर वेदा वाले ब्रहमन की कि उसकी क्या स्पिसिफिक कॉलिटीज है और कैसे आप उस इनरजी में आओगे आज हम बात करेंगे सामवेदा जो बगन की तो हम सामवेदा की बात करते हैं सामवेदा वाले थ्रेड की, तो उनमें सबसे पहले तो जो थ्रेड होगा, जो सामवेदा अब साम वेदा मतलब वेदा की chant करना, अगर आप यजर वेदा बोलो तो वो मंतरास को कंठस्त करना या मंतरास को याद करना या मंतरास को समझना है और अपनी intuition को awaken करना है और जब आप साम वेदा बोलते हैं तो साम वेदा जो है उसकी chanting करना है, उन मंतरास को actually chant करना है और chant क जो है यजरवेदा और सामवेदा वाले ब्रहमिन में सिर्फ इतना होगा, यह एक्शली वन स्टेप और सेकंड स्टेप है, जब पहले स्टेप पे होंगे, तो आपको अपने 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 इनर्जी को इवॉल्फ करना है, जब आप दूसरे स्टेप में हैं, तो आपको उन वेदा वाले एनर्जी में आओगे, जहां पे आपका थ्रेट जो है, वो नेवल से नीचे हो जाएगा, नेवल से नीचे क्यों होगा, क्योंकि जब बोलते हैं, जब आप चैंटिंग करो, तो वो आपके बेस से आने चाहिए, दूसरा, जब आप किसी को और को कुछ आपके अनर्जी कंप्लेटली ग्राउंडेड होने चाहिए, तब आप किसी और को सिखा सकते हो, तो वो थ्रेट जो है, वो नेवल से नीचे होता है, क्योंकि आपके अनर्जी कंप्लेटली ग्राउंडेड होने चाहिए, आपको पता होना चाहिए, मैं हूँ, मैं कौन मेरी क्या existence है जो आपके intuition अवेकन होगी उससे आएगी और फिर आप उसको spread कर पाओगे दूसरों तक तो आपका thread जो है नेवल से नीचे हो गया ये तो आगे ध्रहमिन्स अब twice born की बात करते हैं तो twice born के लिए सबसे पहली चीज जो उन्होंने बोली है खलकी पुरान में वो ह लगलक धर्मों में माथे पे कुछ लगाया जाता है लगलक तरहां का तिलक लेकिन ये तिलक भी लिट्रल नहीं है सिर्फ तिलक लगा के छोड़ दियो और हम सोचे हम ब्रामिन बन गए तो वो नहीं है इसके अंदर भी बहुत सारे गूड अर्थ है और भी हम उन गूड अ बड़ा माइं है अविकन होगे उन्होंने अपना फेथ चो है रिन्यू कर लि辿या होगा उन्होंने अपने जिंदगी को समझ लिया होगा उन्होंने अपने टृट बंख अपन लिया हогगा इसलिए उनकी थर्ड आई ओपन और तिलक मतलब है थर्ड आई का ओपन होना अब ये तिलक में किनके चीजों का तिलक लगेगा उसे भी आपको बहुत जाता चीजें समझ में आएंगी उनको क्या समझ आग जाएगी चीज जो है वो twice born से लिए ये होगी कि वो जो unity है सारी energies एक है हम सब same source से आए है हम सब same source के साथ connected है वो awareness उन में आ जाएगी वो अपनी inner soul के साथ connected होंगे और higher self के साथ अपने source के साथ उनकी connectivity strong हो जाएगी दूसरा जो है उसमें लिखा गया है clay का मतलब है मिट्टी या जो ground earth मतलब मिट्टी की energy और मिट्टी की energy का मतलब है nature की forces के साथ दुबारा से connect होना तो nature की forces के साथ दुबारा से connect होने का मतलब है nature के साथ आपका connectivity है जो earth के साथ जो nature natural पेड़ पौधे जिंदगी grounding इनके साथ जो किनेक्टिविटी है वो डिफरेंट हो जाएगी आपका स्प्रिच्छल कनेक्शन जो है समझाएगा और आप अपने सोल बॉड़ी और में अपने आपको पूरी तरह समझ पाओगे मतब अपनी सोल को भी समझोगे अपनी बॉड़ी को भी समझोगे उन दोनों का कॉंबिनेश तो यह दूसरी क्वालिटी है तीसरा उसमें होगा आश आश का मतलब है स्वाह स्वाह जो होती है बेसिकली जब धूप जलता है या हवन जलता है तो उसके बाद में जो बच जाती है वो आश होती है या स्वाह होती है जो धूल उसकी जो बच जाती है लिटरी धूल नहीं वो permanent नहीं है, आप जो source के साथ, soul के साथ जोड़े हो, वो permanent है, लेकिन physical body धूल में, मिटी में मिल जाएगी, एक दिन तो physical body permanent नहीं है, तो ये 3 aspects जो हैं, वो उनकी 3rd eye को open करेंगे, तो तिलक का मतलब है, कि ये 3 aspects जो है twice bone के लिए, जब आप बोलोगी कि मैं twice bone हूँ, को आप उन ती 5 aspects को समझ चुके हो, जब आप समझ चुके हो, तो आप twice bone हो, और twice bone का काम क्या है, कल्की की, बातों को, कल्की की energy को दुनिया तक पहुँचाना अब यह तिलक जो है यह नाक से शुरू हो के आपके हेर लाइन तक जाएगा मतलब यहां से यहां तक आपका तिलक जाएगा अब लिटरल नहीं है कि आपको तिलक लगा के रखना है यहां से बट बेसिकली यह है आपकी एनरजी को ग्राउंडिड रखने के लि आपके एनरजी दूसरों को इंपक्ट करती है इसलिए तिलक का सिस्टम भी शुरू किया गया था बट आपका थर्ड आई जो है वो कंप्लीटली आवेकन हो जाएगा आपकी किस्मत जो है वो बदल जाएगी आपका माइंड सेट जो बोलते हैं माथे पे आपकी किस्मत की लकीरे होती है और इसमें सारी लकीरे जो है कवर है जो ये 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 लकीरे आती है इसमें सारी लकीरे कवर है इसका मतलब है कि आप किस्मत से जादा आप पुर्थ को सच्चाई को समझना शुरू करोगे और वो सच्चाई जो है वो आपके साथ कनेक्टेट हो जाएगी अब इसकी Length जो है वो 3 Fingers बताई गई है अगर आप तीन finger finger रखेंगे तो आपका माथा कवर होता है तीन होली में तो 3 Fingers की Length जो बनाई गई है क्योंकि Brahma Vishnu Mahesh Brahma Vishnu Mahesh 3 Fingers की Length बताई गई है का मतलब है कि इसमें आपके सारी Energies जो है आपके सारे Chakras आपके creation, आपका maintenance, आपका destruction, which means आप life cycle जो है, उसको पूरी तरह समझ जाओगे, तो वो twice born के energy है, वो awakening के energy है, अब एक और कारण क्यों मैं बोलती हूँ कि ये चीजे literal नहीं है, क्योंकि इसमें आगे लिखा गया है, कि जो heavenly planets हैं, जो gray हैं, वो उनके हाथों में recite करेंगे, अब आप स अपनी किस्मत twice born के अपने हाथ में होगी, वो समझेंगे कि कोई और चीज उनके जिंदगी को नहीं बनाती है, वो बागी चीजों को impact कर सकते हैं, it is like, कोई चीज अगर मुझे impact करती है, तो मैं उनको भी impact कर सकती हूँ, तो मेरे जो energy है, मेरी जो fate है, वो मेरे अपने हाथ होगी, twice born को यह समझ में आ जाएगा, कि planet उनको rule नहीं करते हैं, बल्कि वो planet के energy को rule कर सकते हैं, change कर सकते हैं, इसलिए planets उनके हाथों में होगे, उनकी body जो है, वो सारे holy places उनके शरीर में होगे, अब आप सोचो कि literally ऐसा हो सकता है, कि एक जो person है, उसके सारे holy places उसके शरीर म symbolic energies हैं, और बहुत clear है, उन्होंने इसलिए ऐसे example ऐसे चीजे लिखी है, ताकि जो भी थोड़ा सा समझदार हो, उसको समझ में आ जाए कि यह symbolic है, holy places body में होगी, बिल्कुल क्योंकि trispawn को यह समझ में आ जाएगा, कि उनका शरीर जो है, वो एक मंदिर की तरह है, और उसको material world के modes है, जो material world की चीजे हैं, वो उनकी empirical cord में, मतलब आपके navel में attached होंगी, तो जो material चीजे हैं, वो navel में attached होंगी, क्यों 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 navel में attached होंगी कि वो attachments जो हैं वो आपको रूल नहीं करती है तो आप क्यों जैसे court कट हो जाती है मदर के साथ जब बीबी बॉन होता है तो वो court काट दी जाती है वो इसलिए काट दी जाती है कि अब तुमारे dependency खतम है अब तुम्हें अपने आप अब अपने आपको अपनी learnings के साथ establish करना है लेकिन वो चीज़ हम नहीं समझ पाते हैं ये चीज़ जो है ये twice born समझेंगे गायतरी मंतर उनका necklace होगा अब सोचो कि literally necklace तो नहीं पहनेंगे गायतरी मंतर का गायतरी मंतर उनका necklace होगा विज मीन्स कि गायतरी मंतर उनको contest होगा विज मीन्स कि उनकी voice जो है उनकी जैसे गायतरी मंतर बहुत effective है दोसरों की energies को change कर सकता है positive energies को ला सकता है किसमत को चीज़ों को बदल सकता है उसी तरह उनकी जो voice होगी उनका जो throat होगा उनकी जो बात करने का ढंग होगा, उसका impact गायतरी मंतर जैसा होगा, वो आपको calmness देगा, आपको अराम देगा, आपको अच्छी energy देगा, positive energy देगा, religion principles जो हैं, वो उनकी chest में रहेंगे, which means that जो spirituality है, religion का मतलब यहां literal religion नहीं है, जिन पर हम लड़ रहे हैं, मर रहे हैं, पर जो spirituality है, वो उनकी chest में, which means कि वो intuition से flow करेंगे, वो intuition जो है, वो उनको guide करेगी, intuition की energy को लेकर वो आगे पड़ेंगे, irreligion है, जो वो उनके back में होगा, which means कि जो spiritual नहीं है, जो selfishness है, वो उनको पता होगा कि यह मेरी अपनी responsibility है, यह मेरा अपना भार है, और यह मैं भार लेक चल रहा हूँ, तो मुझे इस बाहर को लेकर चलना है, या नहीं चलना है, मुझे selfish होना है, या नहीं होना है, मुझे अपने बारे में सोचना है, या नहीं सोचना है, मुझे spirituality से अलग होना है, कि नहीं होना है, और उनको समझ में आएगा, कि यह उनकी अपनी responsibility है, मैं अप जो है यह होंगे जो कल की मिशन के लीडर होंगे और कल की मिशन को आगे लेके जाएंगे इनका में अख्यूपेशन में काम जो होगा वो कल की मिशन को आगे लेके जाना होगा और इसकी जो लास्ट लाइन है वो सबसे जादा ब्यूटिफुल है क्योंकि उसको सुनकर आपको बहुत अच्छा लगेगा और बहुत connected फील होगा क्योंकि लास्ट लाइन जो है वो बोलता है कि मैं दुनिया में आऊंगा जो मेरे ब्रहमन हैं उनकी जो स्टेट्मेंट्स हैं वो जो बोलेंगे उसका सत्य साबित करने के लिए मैं दुनिया में आऊंगा I reincarnate to show the truth of their statements जो ब्रामिन बोलेंगे, जो कल्की की एनर्जी के बारे में दुनिया में बात करेंगे, जो कल्की की एनर्जी को फैलाने की कोशिश करेंगे, जो कल्की को समझाने की, उसका सच समझाने की कोशिश करेंगे, उनको दुनिया पागल समझेगी या उनको दुनिया बहुत positively नहीं लेगी और कल की जो है वो सामने आएंगे दुनिया के बताने के लिए कि ये जो बोल रहे है ये मेरे ब्रामिन्स है और ये सही बोल रहे है और मैं हूँ तो ये सबसे जादा ब्यूरिफुल स्टेट्मेंट है इस चैप्टर की और इसलिए ये इनर्जी जो है ये आपको अपन जो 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 चैपके है जो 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 समझे जो रिलिजुन का सत्य है स्प्रिच्वल्टिय है उसको संजी और अपनी आवाज अफनी वो इस अपनी expression में वो ताकत लाए ताकि लोगों को आपके आवाज जो है वो समझ में आए soothe करें, balance करें और उस energy को महसूस कर पाएं तो ये कलकी का next chapter था और अभी मैं इस chapter के बाद आपके साथ बात करने वाली हूँ एक और बहुत beautiful chapter की कि Maya हमें कैसे impact करती है उसके पीछे उससे पहले मैं थोड़ा सा एक background दूँगी आपको और उसके बाद मैं Maya के बारे में बात करूँगी या हो सकता है कि मैं पहले Maya से पहले मैं बात करूँ आपके साथ कि कैसे ये जो COVID है ये कलकी पुरान में already है कैसे ये जो awakening हुई है COVID के बाद ये कलकी पुरान में already है और कहां पर ये दिया गया है और क्या meaning है तो इसके बारे में हम बात करेंगे अगर हो सकते तो वीडियो को like कीजिए, share कीजिए जादा से जादा लोगों तक पहुंचाईए क्योंकि लोगों को समझना जरूरी है कि कलकी पुरान में जो भी है वो literal नहीं है उसका बहुत जादा symbolic meaning है और जैसे हम समझेंगे वैसे ही हम spread करेंगे और कलकी के ब्रामिर होने के नाते आपके भी responsibility है इसको spread करने की तो thank you so much take care for yourself अपना ध्यान रखिए बाई बाई